लकनों में कारे क्रम में आये रेल मंत्री उपिवुश कोईल के सामने रेल कर्मचारियों ने जम कर हंगामा किया यही नहीं इस कारे क्रम में रेल मंत्री के साथ अब भधरता और धक्यमुक्य भी की गई हंगामे की शुरुवात रेल मंत्री के उस बयान से हुई जिसमें उन्होंने यूनियन पर रेल कर्मियों को गुमरहा करने का आरोप लगाया इसके बाद हंगामे का दौर शुरू होकर काफी देर तक चलता रहा इसी बीच बीड मेंसे किसी कर्मचारी ने रेल मंत्री की और गमला भी उचाला जिसके चलते प्यूज गॉयल के सुरक्षा गरμी पंकर शुक्ल को भी चोटाई दरसल रेल मंत्री प्यूज गोयल यहां रेलवे स्टेडियम में अधिवेशन में शामिल होने आय थे लेकिन उनके भाशन के बाद कर्मचारियों ने हंगामा शुरू कर दिया अधिवेशन में सम्मोधन के दोरान प्यूश गोयल ने कहा कि यूनियन लोगों को बहका रही है ये यूवाव को गलत रहा पर ले जा रही है Northern Railway Men's Union के अध्यक्ष शिफ गोपाल मिश्र का कहना है कि कर्मचारी रेल मंत्री से पहले से ही इस बात से नाराज है कि न्यू पेंशन स्कीम के तहट उनकी पेंशन का एक हिस्सा उनकी इजाज़त के बगेर काट लिया जा रहा है और उन्हें ये नहीं बताया जा रहा कि ये पैसा कहा लगाया जा रहा है रेल मंत्रा लेके अनुसार ये पैसा बाजार में इन्वेस्ट किया जा रहा है जिसका फाइदा बात में कर्मचारियों को दिया जाएगा लेकिन कर्मचारी इससे संतोष्ट नहीं है झाल